भैया CSAB, jossa, JAC Delhi, JAC Chandigarh, UPTSC, REAP Rajasthan, हाँ WBJEE, TNEA, सारी की सारी SCPC Gujarat, सब में पार्टिसिपेट करके देख लिया, कहीं कुछ नहीं मिल रहा। अब हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। एक्चुअल में क्या होता है ना, बच्चे बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। आप 12th class, JEE और बहुत सारे तो ड्रॉपर बच्चे भी होते हैं। क्या होता है, बहुत सारे बच्चे तो इतने ज़्यादा परेशान होते हैं कि भैया 12th के साथ इसकी तैयारी की, जेई में साल इतने आए, कहीं ऐसा ना हो अगले साल इससे भी कम आ जाए। अब आप लोगों के पास और क्या ऑप्शन बचा है, क्योंकि मेजोरिटी बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता है कॉलेजेस के अंदर। भैया बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, ये बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे हैं। हाँ भैया अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, अच्छा कॉलेज, अब प्लेसमेंट, नौकरी और ब्रांच और टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, इन्वेस्टमेंट, फंडिंग, लेकिन ये मिलेगा कैसे, क्या क्या प्रोसेस रहेगा। खैर शुरू से शुरुआत करते हैं, बात करते हैं इंजीनियरिंग कॉलेजेस की। देखो यार, आपका जो jossa है, CSAB है, जेक दिल्ली है, जेक चंडीगढ़ है, हाँ यहाँ पे आपको नहीं मिल रहा, अच्छी ब्रांच चाहिए। वैसे अगर आपको एक आंकड़ा बताऊं, अब एक रिपोर्ट निकल आ आई है वैसे पिछले 2 साल की, 2500 से ज्यादा बच्चों ने IIT और NIT जैसे ब्रांचों से, आप कॉलेजों से ड्रॉप कर दिया। वेल why IIT और NIT से कौन ड्रॉप करता है, पर क्यों? वेल the reason is वो जो computer science, artificial intelligence, machine learning और डेटा साइंस जैसी ब्रांचों से नहीं थे बच्चे, क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा तेज गति से बढ़ती जा रही है। पिछले 100 साल में हमारा देश जितना नहीं बदला, उससे ज़्यादा पिछले 2 साल में बदल गया। आने वाले 10 साल के अंदर 99% जॉब्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिप्लेस कर देगा। तो आप अगर अदर फील्ड में जा रहे हो then आपका बहुत बड़ा घाटा है। इनफैक्ट आपको ऐसा करना चाहिए, आपको अगर अदर कॉलेज मिल रहा है computer science, artificial intelligence, machine learning, CSAS, data science, जो भी मिल रहा है आप वहां से कर सकते हो। लेकिन आप अगर केमिकल कर रहे हो, प्रोडक्शन कर रहे हो, अदर मैन्युफैक्चरिंग ब्रांच कर रहे हो, उसका फ्यूचर में कोई स्कोप नहीं है। वेल अब हम बात करते हैं यार ये कॉलेजेस हमें मिलेंगे कैसे। वैसे देखो यार, आपको टारगेट करनी चाहिए स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस, क्योंकि मेजोरिटी सीट्स जो फिल होती है वो उन्हीं में होती है। देखो हमारे देश का क्या आता है, मतलब ऐसा सारा सिस्टम रहता है। वैसे अगर मैं आप लोग जब टमाटर लेने जाते हैं ना, ठीक है, ठेले वाले से, अभी तो वैसे बहुत महंगे है, तो अगर वो 10 रुपए भी कम ज्यादा कर रहा है ना, तो हम उससे नेगोशिएट करने लगते हैं। अब जो एक कॉलेज होता है उसको ओवर एंड एवरेज एक बच्चा कितने पैसे पे करता है, 4 से 5 लाख रुपए पर ईयर पे करता है वो। आज सॉरी क्षमा चाहता हूँ, 4 से 5 लाख रुपए 4 साल का पे करता है। अब कोई भी कॉलेज ये नहीं चाहता कि यार मेरा 4 से 5 लाख एक बच्चे का जाए, मेरे एक भी सीट खाली हो, ठीक है, खाली रहे।
तो फिर वो क्या करता है, वो चाहता है मेरी सारी की सारी सीटें बढ़ जाए। स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज पंजाब में काफ़ी सारे हैं, अब वो काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दे रहे हैं वो लोग। Investment, funding, infra, technology, teacher, job placement काफ़ी अच्छा मिल जाता है। जैसे आई के गुजराल की काफ़ी कैंपस है, मेजोरिटी पंजाब के ऑल कॉलेजेस आई के गुजराल से एफिलेटेड है, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो। महाराजा रणजीत सिंह वाला कॉलेज काफ़ी ज़्यादा फेमस है, गुरु नानक देव काफ़ी अच्छा कॉलेज है, खालसा कॉलेज बहुत अच्छा कॉलेज माना जाता है। आप अगर राजस्थान की तरफ बढ़ोगे, BTU Bikaner, Ajmer engineering college, MBM Jodhpur, RTU Kota, CTI Udaipur. आप अगर गुजरात की तरफ जाओगे, SCPC के अंदर बहुत सारे कॉलेज, अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में यूपी की तरफ अगर अपन बढ़े तो AKTU के अंदर majority colleges private and government आपको काफी लो मार्क्स पे डायरेक्टली 12th marks पे एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद बिहार झारखंड को नहीं जाएंगे हम, महाराष्ट्र के अंदर majority all colleges are situated. वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यार हम दुनिया का सबसे अफोर्डेबल प्रोग्राम भी रन करते हैं। हम आपको ना प्रेफरेंस लिस्ट देते हैं, ना वन टाइम कॉल सपोर्ट देते हैं, ना ही परियम व्हाट्सएप ग्रुप, ना ही टेलीग्राम ग्रुप। हम आपको देते हैं तो solution 24/7 call support and 100% admission. अब यह गवर्नमेंट कॉलेजों में कंप्यूटर साइंस चाहिए, artificial intelligence, machine learning, data science, आप कोई बात नहीं, दुनिया का सबसे अफोर्डेबल प्रोग्राम आज हम रन कर रहे हैं, आप लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं एंड 100% अपने मनपसंद कॉलेजों में एडमिशन ले सकते हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, एरोस्पेस, एरोनॉटिकल। वैसे एविएशन फील्ड में क्या स्कोप है भैया? हाँ, आप हमारे काउंसलर को कॉल लगा के पूछो भैया कितना स्कोप है। वैसे तो आजकल हर कोई सैटेलाइट बना रहा है, हर कोई चांद पे जाने की बात कर रहा है, फ्यूचर में लोग चांद पर जाएंगे, मिसाइल बना रहे हैं, ड्रोन टेक्नोलॉजी बहुत तेज गति से बढ़ती जा रही है, तो हम कैसे इसमें अपना करियर बना सकते हैं, फ्यूचर में क्या क्या ऑप्शंस हैं। Don't worry, ये आपके लिए बहुत बड़ा करियर ऑप्शन बन सकता है। और भी क्या क्या ऑप्शंस है हमारे पास। वैसे आज हम दुनिया का सबसे अफोर्डेबल काउंसलिंग प्रोग्राम भी रन कर रहे हैं। आप भी अगर परेशान हो भैया, कंप्यूटर साइंस चाहिए, बीटेक करना है, गवर्नमेंट कॉलेजों से, अच्छे कॉलेजों से, कुछ अगर आपको और अगर अच्छे कॉलेज बताऊं, जैसे कि आपने सुना होगा बाबा गुलाम साहब बादशाह यूनिवर्सिटी जम्मू के अंदर पड़ता है, बहुत अच्छा स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज है। एक श्री माता वैष्णो देवी कटरा jossa के थ्रू मिलता है, लेकिन अगर सीट वैकेंट रहती है तो डायरेक्टली आप जा सकते हो उसके अंदर। उसके बाद में राजीव गांधी कॉलेज रायबरेली में आपको मिल जाता है, महात्मा ज्योतिबा फुले यूनिवर्सिटी आपको मिल जाता है यूपी के अंदर, विक्रम यूनिवर्सिटी हो गया, DAV college, MMMUT, GGU Bilaspur, ये बहुत सारे ऐसे state government college, central universities directly आपको जेईई के मार्क्स के बेसिस पे, 12th के मार्क्स के बेसिस पे काफ़ी लो मार्क्स पे एडमिशन मिल जाता है। आप लोग भी जरूर से जाके हमारे Paid Counselling में ज्वाइन कर सकते हो, या फिर हमसे 100% एडमिशन प्रोग्राम में भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। वैसे हम आपसे कोई डोनेशन चार्ज नहीं करते, कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं लेते, ना मैनेजमेंट कोटा फीस, कुछ नहीं, बस हम आपकी थोड़ी हमारी एडमिशन चार्जिंग फीस लेते हैं, हाँ, जो कि कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती, this is a normal counselling fees, लेकिन आपको आपके टिल लास्ट तक पहुँचा देते हैं, एक अच्छा कॉलेज अलॉट करवा देते हैं।